हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का आपके अध्ययन करने का टॉपिक है वो advertisement. Advertisement कभी कभार इसका जो क्वेश्चन है वो काफ़ी बड़ा आता है, तो आपको समझना है, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा है इसका मतलब आपका काम सरल है, इसे आप कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। कई बार बड़ा प्रश्न देख करके कंफ्यूज हो जाते हैं स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स को आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है, प्रश्न भले बड़ा हो। Imagine you are principal of government senior secondary school Banswara. Lecturer who taught English who taught English has gone on a long leave. आपकी स्कूल में जो लेक्चर इंग्लिश थे वो एक लंबी छुट्टी के लिए चले गए हैं और यू वांट टू अपॉइंट, और आप नियुक्त करना चाहते हैं एक गेस्ट फैकल्टी टीचर, एक गेस्ट फैकल्टी टीचर, और he or she must have M A in desired subject, यानी उस सब्जेक्ट में एम ए होना चाहिए वो, desired in with B Ed, M A के साथ में बी एड होनी चाहिए। He must have five years experience of teaching, और टीचिंग का पाँच वर्ष का अनुभव हो। ये बड़ा प्रश्न है तो इसमें वो सूचना दे रहे हैं, इसे आपका काम सरल हो रहा है, आपको उत्तर देने में इनका प्रयोग कर सकते हैं। यानी he must have M A in desired subject और फाइव इयर्स एक्सपीरियंस है। तो डिजायर्ड सब्जेक्ट कौन सा है, वो इंग्लिश है ना, तो ऊपर इंग्लिश दिया तो हम लिख देंगे M A in English with B Ed, he must have five years experience of teaching. You can pay him thirty thousand a month, आप तीस हज़ार उसको पर मंथ दे सकते हैं। और कभी कभार सैलरी निगोशिएबल भी लिखा हुआ होता है, सैलरी निगोशिएबल ऐसा लिखा हुआ होता है। ड्राफ्ट एंड advertisement, एक यहाँ पर ड्राफ्ट प्रिपेयर या राइट ये वर्ड आता है, तो इस ड्राफ्ट का मतलब तैयार करो। यहाँ क्या तैयार करना है, लेटर तैयार करना है, advertisement तैयार करना है, नोटिस तैयार करना है। अब यहाँ से हमें पता चलेगा कि हमें ये नोटिस लिखना है। ड्राफ्ट एंड advertisement, एक advertisement तैयार करो ऑन, और इसमें walk on interview to be published in local daily newspaper, और इसको डेली लोकल न्यूज़पेपर में प्रकाशित करवाना है। तो यहाँ पर न्यूज़पेपर का इसके उत्तर देने में कोई यूज़ नहीं करना है इस वर्ड का कि पब्लिश इन डेली न्यूज़पेपर, इसको कहीं नहीं लिखना है आंसर में, इसे अपन को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू भी लिख सकते हैं। अब सबसे पहले इसको ब्रैकेट में बंद करना है, इस तरह से इस डब्बे में इसको बंद करना है और ये लाइन सीधी होनी चाहिए। और यहाँ पर अपन हेडिंग लगा सकते हैं वॉक in interview. Walk in interview लिखो, यहाँ लिख दो सिचुएशन वैकेंट, ये बीचों बीच लिखना है, ये यहाँ पे बीचों बीच लिखना है सिचुएशंस वैकेंट, यानी पद खाली है। और अगर यहाँ पर उसने दिया वॉक इन इंटरव्यू तो यहाँ पर लिख दो वॉक इन इंटरव्यू। लिखना क्या है, advertisement. आपने देख लिया कि ये एक स्कूल के प्रिंसिपल है, वो advertisement लिखते हैं, उन्हें एक गेस्ट फैकल्टी टीचर चाहिए, ठीक है, क्योंकि उनका इंग्लिश लेक्चर है वो छुट्टी, लंबी छुट्टी के लिए चले गए हैं। और जो गेस्ट फैकल्टी टीचर चाहिए ना, वो एम ए इन इंग्लिश में होना चाहिए, फाइव इयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए, और सैलरी निगोशिएबल या सैलरी आप इतनी दे सकते हैं। तो सबसे पहले आपने लिख दिया वॉक इन इंटरव्यू, या आपने लिख दिया सिचुएशंस वैकेंट। मतलब इस स्कूल को चाहिए ना, तो अपन शुरुआत किससे करेंगे? हम शुरुआत करेंगे वांटेड। किससे शुरू करेंगे? वांटेड। अब वांटेड ए वेल क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस टीचर या लेक्चरर, यानी आपको चाहिए, आप प्रिंसिपल हो, आप स्कूल में चाहिए, तो हम शुरू कर देंगे वांटेड से। यानी आपको क्या चाहिए? A well qualified and experience teacher या लेक्चरर चाहिए। ये आपको फर्स्ट लाइन इस प्रकार में फिक्स है, ए वेल क्वालिफाइड यानी उच्च योग्यताधारी और एक्सपीरियंसड अनुभवी लेक्चर चाहिए। फिर आपने कॉमा लगा के लिख दिया मेल और फीमेल, चाहे वो मेल हो या फीमेल, कॉमा लग, लगा के लिख दिया मिनिमम फाइव इयर्स एक्सपीरियंस। यहाँ पर लिखा ना he must be five years teaching experience, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव इयर्स टीचिंग एक्सपीरियंस या minimum five years teaching experience, short में लिख दिया टीचिंग एक्सपीरियंस। हम और उसमें देख सकते हैं कि फ्लुएंसी इन स्पीकिंग, बोलने में धारा प्रवाह हो, वो व्यक्ति बोलने में टीचर कैसा होना चाहिए, फ्लुएंसी इन स्पीकिंग, हिंदी और इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश बोलने में उसकी फ्लुएंसी हो। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि चाहे ये इंग्लिश, इस स्कूल को इंग्लिश लेक्चर चाहिए या साइंस लेक्चर चाहिए या फिर किसी भी सब्जेक्ट का वो टीचर चाहिए, तो अभी तक ये नहीं बताया है, ये फिक्स है, किसी भी, कोई भी टीचर चाहिए तो वांटेड एक well qualified experience lecture, male और female, five year teaching experience, ये तो उसमें किसी भी किसी भी प्रकार का टीचर चाहिए तो फिक्स है। फ्लुएंसी इन स्पीकिंग हिंदी और इंग्लिश ये भी फिक्स है। अब जो टीचर चाहिए उसके लिए आ जाएगा। कैंडिडेट मस्ट हैव, कैंडिडेट जो भी कैंडिडेट है वो मस्ट हैव, उसके पास होने चाहिए B Ed and M A in English.
अब अगर साइंस का टीचर चाहिए तो हम इंग्लिश की जगह लिख देंगे साइंस, बायोलॉजी का चाहिए तो हम लिख देंगे बायोलॉजी है, साइंस का है तो इसकी जगह हम लिख देंगे M S C, M S C, M S C in biology, M S C in chemistry, M M S C in physics. और आर्ट्स में चाहिए तो हम लिख देंगे M A in English, M A in Hindi, M A in political science. जो जिस सब्जेक्ट का चाहिए उसका नाम लिख देंगे। साइंस होते ही एम एस सी हो जाएगा और आर्ट्स का है तो M in English, M A in Hindi वगैरह ये हो जाएगा। बस यहाँ पर बदलाव आएगा, बाकी इसमें कहीं पर कोई बदलाव नहीं है। सैलरी निगोशिएबल, सैलरी निगोशिएबल मतलब सैलरी की कोई इश्यू नहीं है, कोई मुद्दा नहीं है, हम बात कर लेंगे, वार्तालाप कर लेंगे सैलरी के बारे में। अगर आपने ऊपर थर्टी थाउजेंड दे दिया है तो आप लिख दोगे about thirty thousand a month. Walk in interview, आप इंटरव्यू के लिए आ जाओ, walk in interview on fourteen December, ये मतलब आपके एग्ज़ाम है सिक्स को, ठीक है, तो आप walk in interview on ten April लिख दो, ठीक है। Walk in interview on ten April two thousand twenty two from nine A M to five P M in school campus या in school office. School office में फ्रॉम नाइन ए एम नौ बजे से शाम को पाँच बजे के बीच में आप आ सकते हैं, ऐसा लिखना है। वॉक इन इंटरव्यू के बाद तारीख लिख दी, तारीख में ऑन लगाना है, फिर from to from nine A M to five P M ये लिख दिया, इन स्कूल ऑफिस या स्कूल कैंपस लिख दिया। अब आगे लिखना है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट करना है principal government senior secondary school Banswara या जो भी नाम दिया है उसे। ईमेल एड्रेस आप लोग को अपने मन से लिख देना है, email address principal at the rate Gmail dot com, यानी ईमेल में आपको ईमेल लिखना है, ठीक है, और ईमेल अपने मन से। अब ईमेल आप बना रहे हैं तो at the rate Gmail dot com लिखना ज़रूरी है। इससे आगे आप principal government senior secondary school इस तरह से ये कंटिन्यूस आता है, ईमेल आपको लिखना आना चाहिए। फिर mobile number one two three five जो भी है वो लिख दिया आपने, और इसको बंद कर देना है यहाँ इस, इस बॉक्स के अंदर। और यहाँ सिचुएशन वैकेंट वर्ड है, इसको यहाँ पर बीचों बीच लिखना है, तो जो भी चाहिए उसको बीचों बीच यहाँ आपको लिखना पड़ेगा। तो ये हो गया advertisement. बड़ा प्रश्न दे करके कंफ्यूज नहीं होना है, ज़रूरी नहीं है कि आपको एज it is इसका हिंदी अर्थ आए, हिंदी अर्थ नहीं आए लेकिन आपको समझ तो सकते हैं ना कि यू आर प्रिंसिपल, मतलब आप प्रिंसिपल माना गया स्कूल का। Lecture taught English has gone, इसका मतलब इतना तो पता चलता है ना लेक्चर वो चले गए हैं। और you want to appoint, appoint नियुक्त करना चाहते हैं guest faculty member, guest faculty member का अर्थ है गेस्ट फैकल्टी टीचर या लेक्चर है। और एम ए इंग्लिश में होना चाहिए, फाइव इयर्स एक्सपीरियंस दिख रहा है। ड्राफ्ट तैयार करना है advertisement, यहाँ आपको advertisement तैयार करना है।
तो इससे ये कंफ्यूज नहीं होना है कि लेक्चर चाहिए इंग्लिश का तो आपको ये वो जॉब एप्लीकेशन नहीं है। आप इससे ये कंफ्यूज नहीं होगा कि ये जॉब एप्लीकेशन है। तो ये advertisement है और advertisement में क्या करना है, ये बक्सा बनाया बीचों बीच वॉक इन इंटरव्यू, यानी उस स्कूल को चाहिए तो सिचुएशन वैकेंट इसका सब्जेक्ट होता है, मतलब सब्जेक्ट शब्द लिखना नहीं है लेकिन सिचुएशन वैकेंट यानी पद रिक्त है। और इसकी शुरुआत कर देनी है वांटेड, वांटेड से इसकी शुरुआत करनी है। वांटेड चाहिए, क्या चाहिए, अब लेक्चर चाहिए वांटेड। अब लेक्चर कैसा होना चाहिए, वो वेल क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस लेक्चर होना चाहिए या टीचर होना चाहिए, मेल और फीमेल हो, फाइव इयर्स टीचिंग एक्सपीरियंस हो। ज़्यादा कोई इसमें सेंटेंस नहीं रटना, ये शॉर्ट में लिखा है। फ्लुएंसी इन इंग्लिश यहाँ लिख दिया। और कैंडिडेट मस्ट है, कैंडिडेट के पास अवश्य होना चाहिए, क्या होना चाहिए, बीएड होनी चाहिए, एम ए या एम एस सी होनी चाहिए। सैलरी निगोशिएबल है और वॉक इन इंटरव्यू या इंटरव्यू की तारीख लिखनी है और इतने बजे इतने बजे। कॉन्टैक्ट लिखना है, इसमें क्या रखना है, कॉन्टैक्ट में ये किसको है, प्रिंसिपल सीनियर सेकेंडरी स्कूल लिख दिया, या और कोई भी संस्था है, कोई कोचिंग सेंटर वाला दे रहा है तो उसका वो कोचिंग सेंटर वाला है तो वो लिख दिया, ईमेल लिख दिया और फ़ोन नंबर लिख दिया। इस तरह से ये हो गया आपका सिचुएशन वैकेंट वाला, सिचुएशन वैकेंट वाला advertisement है ये।